Hello and welcome back, I am Dr. Rahil Chaudhary, I am Dr. Cataract and Refractive Surgeon कुछ समय से आप लोगों के कुछ questions आ रहे थे कि डॉक्टर साब ये trans epithelial PR के ये कौन सा operation है चश्मा हटाने का हूँ तो सारा मैं आज आपको clarity दे रहेता हूँ देखिए trans epithelial PR के कोई नया operation नहीं है ये laser से चश्मा हटाने की techniques की एक category of operation है तो थोड़ा सा मैं और detail मैं समझाता हूँ तो जैसे मैंने आपको पुरानी videos में बताया वाए कि अगर हम एक patient का laser से चश्मा हटाने का plan कर रहे है तो इस laser को आंख पर तीन तरीके से डाला जा सकता है तो पहला तरीका होता है surface वाला तरीका जहां पे laser को directly आंख की काली पुतली पर डाला जाता है इस category को कहते हैं surface ablative procedures फिर एक second category होती है जहां पे हम patient की आंख में एक पहले flap बनाते हैं उसको उठाते हैं और laser को आंख पे डाल कर चश्मे का number ठीक करते हैं तो यह second category है flap based laser procedures और third category होती है flapless lenticule वाले procedures जैसे silk हो गया, smile हो गया इनमें हम लोग क्या करते हैं कि laser पुतली के अंदर एक पतली सी tissue का disc बना देता हैं जिसको हम side से निकाल लेते हैं और चश्मे का number ठीक हो जाता है तो अगर हम आपके चश्मा हटाने का operation इस category से कर रहे हैं surface वाली category से कह रहे हैं तो इसी category का एक दूसरा नाम है trans epithelial PR के जैसे आपने epicontura के बारे में सुना होगा जहां पे हम laser directly आंग पर डाल के चश्मे का number ठीक करते हैं तो epicontura जो है वो एक trans epithelial PR के या surface वाले laser category का एक operation है तो अब थोड़ा सामय और detail में अगर बताना चाहूँ तो ये जो surface वाले operations होते हैं इनमें हम जब laser से चश्मा हटाते हैं तो किसी भी तरह का कोई cut नहीं होता कोई flap नहीं होता कोई touch नहीं होता बस patient machine पर लेता होता है और directly laser को patient की आँख पर डालके चश्मे का नमबर ठीक कर दिया जाता है अब इस operation के कुछ advantages हैं और कुछ disadvantages हैं तो advantage क्या है क्योंकि इस operation में किसी तरह का cut या flap नहीं बना तो आँख में किसी भी तरह का निशान नहीं आता no scar तो especially जो बच्चे medicals के लिए जाना चाहते हैं railways के लिए, air force, F-cat के लिए, SSB के लिए इन सब जो categories होती हैं ये jobs वहाँ पे laser operation allowed नहीं होते तो ये जो सारे students हैं ये usually trans epithelial PR के या epicontura वाला operation prefer करते हैं क्योंकि उसमें कोई निशान नहीं आता और जब medical में checking होती है, slit lamp में checking होती है fundoscopy होती है, तो पता नहीं चलता कि आँख में कोई operation हुआ गा है second advantage ये है कि अगर आपकी पुतली की मुटाई कम है तो हम आपके flap वाले और flapless lenticule वाले operations नहीं कर सकते ऐसी condition में भी surface वाले या trans epithelial PR के वाले operations प्रेफर करे जाते हैं और साथ ही साथ ये patient के लिए बहुत comfortable होता है क्योंकि कुछ करना ही नहीं है, patient बस लेटा वाए, हम button दवाते हैं और उपर से laser आ जाते हैं करीब 20-30 second के लिए and that's it, चश्मे का number खतम हो जाता है disadvantage क्या है, कि इन वाले laser की limit है कि हम सिरफ पांच number तक का चश्मा इस से हटा सकते है उससे उपर अगर हम treatment करते हैं तो आंग की पुतली पर सफेदी या corneal haze का side effect बनता है and दूसा disadvantage है कि इसमें जो healing है वो थोड़ी delayed है जैसे अगर मैं flap वाला या flapless lenticule वाला करता हूँ तो 24 घंटे में आपकी नजर साफ हो जाती है और अपने काम पर वापे जा सकते हैं compared to trans epithelial PR के जहां पे healing करी 15-45 दिन की रहती है तो थोड़ा जादा time लगता है नजर को बिलकुल perfectly साफ होने में, clear होने में साथी साथ माली जे कोई sports में जादा है या contact sports है, boxing वगएरा करते हैं, adventure जादा करते हैं तो ऐसे patients के लिए भी हम ये वाला operation prefer करते हैं क्योंकि इसमें किसी तरह का flap नहीं बनता तो कल को आँख में अगर चोट लग भी जाती है तो कोई flap नहीं है, तो कुछ हिल नहीं सकता तो आपको कोई complication या damage नहीं होता अब trans epithelial PR के वाले operations या surface वाले operations भी time के साथ advance कर रहे हैं तो इसमें अलग-अलग types के operations हैं और अलग-अलग types के quality आती है तो एक basic operation है, जिसमें aspheric one star quality आती है तो उस operation का नाम है smart surf फिर technology upgrade हुई, wavefront guided वाले आगए operations double star quality वाले, इस operation का नाम है customize फिर all technology upgrade हुई, topography guided वाले, three star quality वाले आगए इस operation का नाम है epicontura तो ये operation अभी तक का सबसे popular operation रहा है surface ablative या trans epithelial PRK की category में और अब technology और upgrade हो गई है अब हमारे पास ray tracing guided operations आ गए है four star quality आती है इस operation का नाम है wave light plus इनोवाइस, तो आजकर 2025 में अगर हम patient का चश्मा हटाने का operation surface वाली category या trans epithelial PRK वाले चूज करते हैं तो आजकी date में patient का wave light plus इनोवाइस वाला operation करते हैं तो ये सारे जो नाम है ये basically सारे इस category के operation है surface वाले या इसी category को हम trans epithelial PR के भी कहते हैं time के साथ technology upgrade हो रही है और vision की quality है वो better हो रही है तो यहां तक हम usually patient को 6-6 का advantage दे पाते थे epicontura आया तो patient को 6-6 से उपर 6-5 तक का advantage दे देते हैं और अब wave light इनोवाइस आया है तो इससे भी better 6-6, 6-5, 6-4 या 6-3 यहां तक का patient को हम advantage दे देते हैं तो बस इतना मैं आपको समझाना चाहता था कि trans epithelial PR के कोई नया operation नहीं है यह एक operation की category है बस इस category को कोई surface abulated procedure कहते हैं और कोई trans epithelial PR के कहते हैं कुछ लोग इसी को touchless lesic कहते हैं touch less lesic क्योंकि इस operation में आंग को touch करने की भी जूरत नहीं है laser तो directly आंग पर आ रहा है तो no cut, no flap, no touch तो touchless lesic भी कुछ लोग interchangeably use करते हैं इसी category की operation को इस नाम से भी जाना जाता है इस नाम से भी जाना जाता है कुछ लोग डारेक्ट बोल देता है epicontura कराने आया जी so ये interchangeably जो words रहे वो use होता है तेकिन basic science आपको समझनी है कि ये सब technologies काम कैसे करती है तो again इस से related मन में और कोई भी doubt हो तो बैसे comment section में पूछ सकते हैं thank you very much और भी back soon